सो, दोस्तों मैं एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें मैं E-commerce बिजनेस के ट्रैफिक का टीयर डाउन करने वाला हूँ, स्पेशली SEO एरिया के अंदर में, और ये देखने वाला हूँ कि उनकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कैसी है, कहाँ से उन्हें ट्रैफिक आ रही है, कहाँ से उन्हें पॉसिबल बिजनेस आ सकता है। और इस और इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इससे आप ये समझेंगे कि कैसे एक ट्रैफिक काम करता है, कैसे SEO काम करता है। और सिर्फ ट्रैफिक आना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता, ट्रैफिक से कन्वर्जन आना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसमें आप लोग पेजेस के बारे में बात करेंगे कि, कि क्या ये पेजेस कन्वर्जन के लायक है, नहीं है, क्या बेहतर कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे। अगर आप मिस नहीं करना चाहते हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE कीजिए जिसका नाम है uppskill, U double P S K I L L. And चलिए शुरू करते हैं। आज पहला बिजनेस को टीयर डाउन करते हैं। चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। Thank you. सो दोस्तों, मैंने गूगल में सर्च किया है Buy Lehenga Online, और हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि कौन सी ऐसी वेबसाइट है जो बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है और उसका टीयर डाउन करने की कोशिश करते हैं कि क्या है। जैसे कि माइंत्रा, आईजीओ, ये सब तो फेमस वेबसाइट है, और कालकी फैशन, राइट, जैसे ये वेबसाइट है, मान्यवर की वेबसाइट है, मान्यवर को भी हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। मार्केट प्लेस नहीं है, बेसिकली मार्केट प्लेस को अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी हमको, और हम ऐसी चीज़ों को चेक कर रहे हैं जहाँ मार्केट प्लेस नहीं है। तो हमारे पास दो वेबसाइट है, let's say एक ये वेबसाइट है जिसमें ज़्यादातर वुमेंस की ही प्रोडक्ट है, जहाँ पे आप देखोगे तो वुमेंस की प्रोडक्ट है यहाँ पे, जिसमें लहंगा है। और अगर आप ये पेज देखोगे तो ये लहंगा का पेज है और ये एक कैटेगरी पेज है। वैसे ही मान्यवर के अंदर में कैटेगरी पेज। अब इस कैटेगरी पेज के अंदर में थोड़ा सा हम लोग देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे मैंने सर्च किया है control F buy lehenga, sorry buy lehenga, right, मैंने ये सर्च किया, let's say by को हटा देता, अब लहंगा देख लेते हैं। तो अब अगर गौर से देखोगे तो यहाँ शुरुआत में कुछ कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि जिसमें लहंगा कई बार रिपीट होकर रखा हुआ है। और बॉटम में भी जाओगे तो बॉटम में भी बहुत सारे कंटेंट है, लहंगा चोली online और ये सब के बारे में है। रीड मोर कीजिएगा तो एक पूरा का पूरा आपको ब्लॉग पोस्ट नजर आएगा। तो ये बेसिकली SEO की वजह से लिखा होता है और आपके पूरे कंटेंट को ऑप्टिमाइज उसी हिसाब से किया जाता है ताकि गूगल कॉन्टेक्स्ट समझे, उसकी वजह से होता है। Then there is F A Qs और लॉट ऑफ FAQs जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है। अगेन ये FAQ स्कीमा में हेल्प करते हैं। हाउएवर अभी FAQs में दिखाना गूगल ने बंद कर दिया है, तो ये शायद उतना ज़्यादा हेल्प नहीं करेगा आपको, बट एनीवेज नीचे में कैटेगरीज है, वेल एंड गुड। वैसे ही अगर मान्यवर को आप देखोगे तो यहाँ पे भी, यहाँ पे भी कुछ कंटेंट है ऊपर के तरफ में, जिसमें आप अगर लहंगा वर्ड देखोगे तो लहंगा वर्ड काफ़ी ज़्यादा रिपीट किया गया है।
स्पेशली मतलब कि कोई ज़रूरी नहीं कि बाई लहंगा हो, लेकिन लहंगा वर्ड काफ़ी ज़्यादा रिपीट किया गया है। बट इसमें नीचे की तरफ में, बॉटम की तरफ में कोई कंटेंट नहीं है जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को आ, मतलब कि थोड़ा अगर ये कंटेंट देते तो शायद थोड़ा सा और अच्छे तरीके से ये रैंक कर सकते हैं, इनकी कैटेगरी पेज रैंक कर सकती है। एनीवेज, हाँ, मैं थोड़ा सा इसका टीयर डाउन करने की कोशिश करता हूँ। मैं इस पेज को पकड़ता हूँ जो कालकी फैशन का है और उसको मैं पुट करता हूँ सेमरश के अंदर में, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इंडिया। पहले हम एक पर्टिकुलर पेज का देखेंगे, यहाँ पे देखिए एग्जैक्ट यूआरएल है कि उसमें क्या ट्रैफिक आ रही है क्या नहीं आ रही है। फिर उसके बाद इस पूरी वेबसाइट का देखेंगे। तो अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर पेज में अकेले 44.3 के के लगभग पे ट्रैफिक आ रहा है। एक मिनट मुझे एक बार इसको कंफर्म करने दे दिए कि ये ब्लॉग का है कि सिर्फ पेज का है। तो मैं अगर इसमें क्लिक कर लेता हूँ, लेट्स से इसमें क्लिक कर लेता हूँ। ये सेमरश सॉफ्टवेयर है जो कि SEO का बहुत ही फेमस सॉफ्टवेयर है। तो ये आपका लोड हो रहा है और यहाँ पे ये बेसिकली क्या बताएगा किन किन कीवर्ड्स के ऊपर में। तो आप यहाँ पे अगर गौर से देखोगे तो लहंगा, ये लहंगाज HTML है। तो सिर्फ इस पेज के अंदर में जो इनका कैटेगरी पेज है 1000 कीवर्ड के लगभग रैंक कर रहे हैं, जिनसे जिनसे इनको 44,000 के लगभग ट्रैफिक आ रहा है, जो कि बहुत ही अमेजिंग है। किस किस कीवर्ड पे आ रहा है अगर आप देखोगे तो लहंगा वर्ड पे सिर्फ आ रहा है, lehenga design, lehenga for women, Kalki fashion lehenga उनके ब्रांड नेम पे आता है, Buy Lehenga Online, है ना। इसमें ये नंबर वन पे कभी कभी रैंक कर रहे तो ऑन द एवरेज है। अगर मैं ट्रैफिक के हिसाब से इसको अगर मैं सॉर्ट कर लूँ तो आपको नज़र आ जाएगा कि लहंगा जो वर्ड है उसमें सबसे ज़्यादा 16,000 के लगभग में है। और अगर मैं इसको वॉल्यूम के हिसाब से या ट्रैफिक बेसिकली इनको जो मिला, वॉल्यूम बेसिकली वो होता है जो टोटल सर्च की कैपेसिटी होती है वो होती है। तो अच्छी कैपेसिटी उसमें 16,000 17,000 तो ये सिर्फ लहंगा वर्ड के ऊपर में ट्रैफिक ले रहे हैं। आप सब समझिए कि कालकी फैशन, जिसका नाम शायद आपने नहीं सुना होगा कहीं पे भी, वो उस वेबसाइट में हर महीने सिर्फ एक पेज में 44,000 के लगभग में लोग आ रहे हैं। अगर इसका हम ये मान के चलें कि 44,000 में से इसमें से कन्वर्जन मात्र 10% भी है तो लगभग 4400 लोग, अगर लेट से 1% भी मानोगे तो 440-500 लोग के लगभग में कन्वर्जन सिर्फ इस पेज के अंदर में 500 लोग, अगर 1% कन्वर्जन भी मानो तो 500 लोग खरीद रहे हैं। एक लहंगा इनका ऑन द एवरेज की अगर हम बात करें तो एक लहंगा इनका बिक रहा है तकरीबन 9,000 10,000 के लगभग में, कोई 24,000 25,000 के लगभग में है, ठीक है। एवरेज भी अगर हम 15,000 का लगा लें कि 15,000 के लगभग में ऑन द एवरेज कोई 24,000 है कोई 9,000, तो बीच का 15,000 लगा लेते हैं, तो 500 इंटू 15,000 कितना होगा बताइए? 500 इंटू 15,000 लगभग हुआ आपका इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, पचहत्तर लाख का सेल सिर्फ और सिर्फ इस पेज से। वो लहंगा वाले जो पेज है उसमें से रैंक कर रहे हैं ऑर्गेनिकली। अब ये पचहत्तर लाख पचास लाख भी हो सकता है, ये आपका तीस लाख भी हो सकता है, एक करोड़ भी हो सकता है, लेकिन अभी मोटा मोटी जो हमारा अजम्पशन है उस अजम्पशन के बेसिस में पचहत्तर लाख का सेल सिर्फ एक पेज से इनका हो रहा है, सिर्फ एक पेज से, जो लहंगा वाला पेज जिसपे वो रैंक कर रहे हैं। यही होता है SEO का पावर, यानी कि इसका कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा लो है, कुछ है ही नहीं। जो एक बार उनको जो सैलरीज लगी वो लगी, और उसके बाद में ये रैंक कर रहे हैं पचहत्तर लाख का ये क्लॉक कर रहे हैं। अगर मान लेते हैं इन्वेस्टमेंट इनका हो भी जाता है इस, इनकी इसके अंदर में पाँच सात लाख का इन्वेस्टमेंट कर भी देते इसके अंदर में, तो फिर भी दस गुना ज़्यादा ये कमा रहे हैं। तो ये पावर होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का। अब इसको हम लोग एज अ पूरी वेबसाइट देख लेते हैं कि ये वेबसाइट पूरी की पूरी वेबसाइट कहाँ कहाँ पे क्लॉक कर रही है, अपना ट्रैफिक क्लॉक कर रही है। तो टोटल ट्रैफिक है एक लाख छः हज़ार, यानी कि वो वाला जो पेज है उनका लहंगा वाला जो पेज है उस वाले पेज में सबसे ज़्यादा, मतलब फिफ्टी परसेंट ट्रैफिक तो उसी में जा रहा है। तो हमने जो पेज पकड़ा है वो सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला पेज पकड़ा है। एनी हाउस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्रैफिक के हिसाब से ब्लाउज डिज़ाइन के ऊपर में भी इनको अच्छा खासा आ रहा है। यहाँ पे ये पेज है ब्लाउज डिज़ाइन वाला, इस पेज के अंदर में जो ब्लाउज वाला पेज है इस पेज के अंदर में इनको लगभग you know अच्छा खासा ट्रैफिक आ रहा है इनका। टिश्यू सिल्क, अच्छा इनका ट्रैफिक 1.6 मिलियन, नॉट एक लाख छः हज़ार, एक वन पॉइंट सिक्स मिलियन है, इसीलिए मैं घबरा गया थोड़ा सा, मेरे मेरी गलती है टोटल टोटल। तो ये वन पॉइंट सिक्स में सोलह लाख लोग आ रहे हैं इस वेबसाइट के अंदर में, ब्लाउज डिज़ाइन में बिरासी हज़ार आ रहे हैं। तो उसमें जब चालीस हज़ार आए थे तो पचहत्तर लाख का सेल था। हालांकि ये कम है इसका दाम है, बट ये भी अच्छा खासा सेल करता होगा, ये भी अच्छा सा खासा करता होगा। एथनिक ऑर्गेनाइजर है ना, Organza sari collection, ethnic collection, इसके अंदर में भी इनको अच्छे खासे आ रहे हैं। लेटेस्ट यहाँ ब्लाउज डिज़ाइन वाला अगर हम पकड़े तो उसके अंदर में इनके ब्रांड नेम पे भी अच्छा अट्ठाईस हज़ार के लगभग में ये कर रहे हैं। हाउएवर इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है कालकी फैशन का, उसके हिसाब से बहुत कम ही ट्रैफिक यहाँ जनरेट कर पा रहे हैं। हालांकि जो ब्रांड नेम होता है उसमें ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट ट्रैफिक आना चाहिए, तो साठ हज़ार में कम से कम चालीस पचास हज़ार आना चाहिए, यहाँ पे ये कम कर रहे हैं। साड़ी एक वर्ड है, सिर्फ साड़ी वर्ड में ये रैंक कर रहे हैं, चौबीस हज़ार के लगभग में उसमें ट्रैफिक आ रही है। वेडिंग ड्रेस फॉर मैन के अंदर में आ रही है, राइट। तो यहाँ पे अगर आप गौर से देखोगे तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक ये जनरेट कर रहे हैं और अच्छा खासा सेल भी जनरेट कर रहे हैं। मोटा मोटी अगर आप मान के चलोगे तो कई करोड़ में इसका सेल है सिर्फ सिर्फ ऑर्गेनिक के थ्रू ही, सिर्फ ऑर्गेनिक के थ्रू ये कई करोड़ का सेल कर रहे हैं। हालांकि यहाँ ट्रैफिक का कॉस्ट कुछ लिखा है उसको इग्नोर कीजिए, ये दूसरे हिसाब से लिखता है, उससे कहीं ज़्यादा ये कर रहे हैं। अगर हम लोग इनका थोड़ा सा बैकलिंक्स का देखें, क्योंकि सिर्फ इसका नहीं होता है, आ, सिर्फ इसका नहीं होता, ट्रैफिक की बात हम लोग सिर्फ नहीं करते, कंटेंट की बात नहीं करते। अगर हम लोग इसका बैकलिंक एनालिटिक एक बार देखते हैं और देखते हैं कि ये बैकलिंक इन्होंने कितना बनाया है, कैसा बनाया है, किस you know that anchor text पे बनाया है, वो सारी चीज़ें एक बार देख लेते हैं। ये देखिए इनका बैकलिंक का नेटवर्क का ग्राफ आ रहा है, तो इन्होंने ऑलमोस्ट नौ लाख तिरासी हज़ार बैकलिंक बनाए, जो कि ग्यारह हज़ार डोमेन के अंदर में से है। और यहाँ पे आप मोटा मोटी देखोगे तो यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा न्यूट्रल प्रोफाइल इनको नज़र आ रहा है कि न्यूट्रल बना हुआ है, ठीक है। और ऑथोरिटी इनकी शुरुआत में देखिए यहाँ पे पच तिरपन के लगभग में थी, फिर उसके बाद इनकी ऑथोरिटी घटी है हाल फिलहाल में ऑलमोस्ट जून दो हज़ार तेरह ते, तेईस में, और फिर उसके बाद इनकी ऑथोरिटी बढ़ी बढ़ी है, कहीं पे घटी नहीं है। तो बीच में इनकी ऑथोरिटी घटी थी थोड़ी सी, बट उसके बाद बढ़ी है। रेफरिंग डोमेन अगर देखोगे तो लगातार बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ डोमेन्स भी बढ़ रहे हैं, और इनकी बैकलिंक जो बूस्टअप मिला इनको बेसिकली अभी हाल फिलहाल में इनको बूस्टअप काफ़ी ज़्यादा मिला है दिसंबर के बाद में। तो अगर आप ऐसा देखो कि बहुत ज़्यादा बैकलिंक्स है, जैसे इनके केस में नौ लाख तिरासी हज़ार के लगभग में बैकलिंक्स हैं और बारह साढ़े ग्यारह हज़ार के लगभग में रेफरिंग डोमेन है। इसका मतलब होता है कि एक डोमेन से मल्टीपल बैकलिंक्स भी इनको मिला है, तो कहीं ना कहीं फुटर में इनका जरूर कहीं ना कहीं इनका जो भी बैकलिंक्स होगा वो होगा उनका फुटर में। और यहाँ पे भी आपको नज़र आ जाएगा कि कहाँ कहाँ पे है। अभी मैं थोड़ा सा नीचे और जाता हूँ, देखता हूँ कुछ इंटरेस्टिंग पेज है कि नहीं। तो मोस्टली बैकलिंक इनके होम पेज के अंदर बने, साड़ी के पेज में भी कुछ बने हैं। एनीवेज मैं एक बार इनके बैकलिंक्स को भी देख लेता हूँ। इन बैकलिंक्स के अंदर में मैं थोड़ा सा और ऑडिट करता हूँ, और मैं अभी नौ लाख तिरासी हज़ार है, मैं सिर्फ एक्टिव बैकलिंक, क्योंकि इसमें जो इनएक्टिव बैकलिंक है वो भी होंगे, ये रिमूव हो चुके हैं वो भी होंगे, इनको मैं हटाता हूँ, सिर्फ एक्टिव बैकलिंक करता हूँ। देखिए ये घट के नौ चौंतीस हो गए, यानी कि इनका एक्टिव बैकलिंक का संख्या बहुत अच्छा है, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करता हूँ कि इसमें सिर्फ डू फॉलो लिंक करता हूँ, क्योंकि रैंकिंग के लिए वही रिस्पॉन्सिबल होता है, तो इसलिए मैं डू फॉलो लिंक करता हूँ। यहाँ पे देखिए ये नौ लाख पच्चीस हज़ार हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि एक लिंक से एक ही डोमेन लेता हूँ, क्योंकि मैटर एक ही डोमेन करता है, क्योंकि मल्टीपल डोमेन भी यहाँ पे ये बता रहा है, तो सिर्फ एक डोमेन लेता हूँ। ये नंबर बहुत ड्रास्टिकली घटेगा, देखिएगा। तो हमने एक डोमेन इसलिए लिया क्योंकि हमें ये देखना है कि आप एक्चुअल में number of backlink do follow का कौन सा है, हमें ये देखना है। तो ये देखिए ये घट के आठ हज़ार छः सौ छियालीस हो गया, कहाँ नौ लाख तिरासी हज़ार, कहीं कहाँ ये आठ हज़ार हो गया। तो एक्चुअल जो लिंक है काम का वो आठ हज़ार छः सौ छियालीस है। उसके बाद में हम लिंक प्लेसमेंट में देखते हैं और देखते हैं कि कितना लिंक कंटेंट के अंदर में है, जो कि कॉन्टेक्चुअल लिंक देते हैं जिससे हमें रैंकिंग होती है, उसको हम लोग करते हैं और थोड़ा स्क्रूटनी करते हैं।
इसके बाद हम लोग एक और स्क्रूटनी करेंगे और देखेंगे कि होम पेज को छोड़ के और कहाँ कहाँ पे बैकलिंक है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो ये घट के हमारा पंद्रह सौ हो गया, आठ हज़ार से घट के पंद्रह सौ हो गया, यानी कि ब्लॉग वगैरह में पंद्रह सौ के लगभग में। अभी मैं क्या करूँगा, मैं इसको और एक फिल्टर करता हूँ और एक्सक्लूड करता हूँ, ठीक है, नॉट रेफरिंग डोमेन, इसको मैं एक्सक्लूड करता हूँ, referring domain not exact match, anchor text जहाँ पे लिखा हुआ है कालका फैशन, ये वर्ड यूज़ किया गया, इसको मैं एक्सक्लूड कर देता हूँ क्योंकि जहाँ पे कालका फैशन लिखा गया होगा वो बेसिकली हमारे ब्रांड वाले होंगे, तो मैं होम पेज को एक्सक्लूड अभी कर देता हूँ, मैं इसको काउंट नहीं कर रहा। तो जब मैं इसको एक्सक्लूड करूँगा तो ये नंबर घट के और भी घटेगा। तो कहाँ हमारा नंबर नौ लाख तिरासी हज़ार था, ये घट के पंद्रह सौ अठहत्तर हो गया, ये बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर मैं इसको हटा भी दूँ तो फिफ्टीन सेवेंटी एट, फिफ्टीन सेवेंटी, मतलब कि होम पेज वाला ज़्यादा है नहीं, उसके ऊपर में है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ये नज़र आ जाएगा कि क्या है क्या नहीं है, आपको एक आइडिया लग गया कि कितने एक्चुअली में बैकलिंक बने हैं। और इसको थोड़ा सा और हम जाते हैं और हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं एंकर टेक्स्ट। एंकर टेक्स्ट वो टेक्स्ट होता है जिसके ऊपर बैकलिंक बनता है रैंक कराने के लिए। और इसमें अगर आप देखोगे तो थोड़ा रैंडम टाइप का है, है ना, काफ़ी लंबे लंबे हैं, कुर्तीज़ पे बना हुआ है, काफ़ी लंबे लंबे बैकलिंक्स बने हुए हैं। तो हमारा क्या था, हमारा था लहंगास था, तो एक लहंगा तो यहाँ पे बना हुआ है, तो एग्जैक्ट मैच नहीं बना हुआ है, इन लोगों ने एल एस I type का बना हुआ है। तो इनका जो बैकलिंक्स है, इसके बैकलिंक्स एक्चुअली में आ, इसको आप इतना ट्रैफिक आ रही है लेकिन फिर भी ये एक स्टैंडर्ड जो प्रोसीजर है SEO का उसको फॉलो नहीं करता है। अगर वो करता तो डायरेक्टली जो हमारे बैकलिंक्स होते हैं सिर्फ लहंगाज बाय ऑनलाइन लहंगाज बता, ये सारे के सारे एल एस I पे बने हुए हैं, बैकलिंक्स बने हुए हैं। अगर आप ये सात सौ अस्सी के पे क्लिक करोगे तो फिर उसके बाद यहाँ पे भी उसकी स्क्रूटनी हम कर देते हैं वन, देखें अब ये सात सौ अस्सी के सात सौ अस्सी जो बने हुए हैं वो सिर्फ एक ही जगह पे बने हुए हैं, फॉरम में कहीं बने हुए हैं। एक्चुअली ये भी लॉस्ट यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो जितने भी इसके बैक तो जितने भी इसके बैकलिंक बने ये एल एस I पे बने, यानी कि एक लॉन्ग टेल कीवर्ड्स के ऊपर बने हैं, जो कि एक अच्छा प्रैक्टिस नहीं है, लेकिन फिर भी इनको उससे मिल रहा क्योंकि एक तो इनकी अपनी खुद की अथॉरिटी होगी जो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी, अच्छी अथॉरिटी होगी इनकी, इनके वेबसाइट की होगी, एक तो उसकी वजह से इनको मिल रहा है। दूसरा रीज़न इनको मिलने का क्या है कि अगर मैं इनकी अथॉरिटी ही चेक करूँ, let's say domain overview में चला जाता हूँ, और यहाँ पे मैं ऑथोरिटी चेक करता हूँ तो अगर आप देखोगे ऑथोरिटी स्कोर यहाँ पे लिखा हुआ है, तो काफ़ी पुरानी वेबसाइट होगी और ऑथोरिटी वेबसाइट भी होगी। इसको इंडिया करेंगे तब इंडिया का डेटा देगा। यहाँ से हमें ये भी पता चल जाएगा कि इसकी ऑथोरिटी स्कोर क्या है। और जैसे उस टाइम हमने देखा था फिफ्टी थ्री फिफ्टी सिक्स है, तो ये एक्चुअली में हाई अथॉरिटी वेबसाइट्स में आती है, तो उसके वजह से उन्होंने अगर बैकलिंक के लिए स्टैंडर्ड प्रैक्टिस नहीं भी किया तो भी उन्हें हेल्प मिल रहा है। नई वेबसाइट ये प्रैक्टिस नहीं कर सकती है, अगर वो करती है तो उनको ट्रैफिक नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। यूएस से भी इक्यानवे हज़ार ट्रैफिक आ रहा है, है ना, world wide one point six million India से आ रहा है। यहाँ पे आप अगर देखिएगा तो अक्टूबर के बाद में हल्की सी इनकी देखिए यहाँ से इनकी ट्रैफिक बढ़ रही है। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, अक्टूबर में अपडेट आया था एच सी यू, उसके बाद इनकी ट्रैफिक गिरी है, फिर से उनकी ट्रैफिक बढ़ रही है। एंड then फिर उसके बाद अभी मार्च है तो मार्च पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए ये कम ट्रैफिक दिखा रहे हैं, यहाँ पे कम दिखा रहा है, नीचे में गिरता हुआ दिखा रहा है। मार्च कंप्लीट हो जाएगा तो ये फिर फिक्स हो जाएगा। तो अभी हम लोग फरवरी तक लेंगे तो ये ठीक है, ठीक है। तो इनकी अथॉरिटी फिफ्टी सिक्स है, आउट ऑफ हंड्रेड में fifty six is a very good authority. साठ के बाद तो ये मतलब बेसिकली ये क्लोज टू अथॉरिटी वेबसाइट है। साठ अथॉरिटी स्कोर के बाद में इनको अथॉरिटी वेबसाइट बोलेंगे। इनके इसके अंदर में आप ऑलमोस्ट कुछ भी डालिएगा वो रैंक करेगा ही करेगा। तो इस चीज़ का उनको फ़ायदा मिला और ये काफ़ी पुराना डोमेन हो सकता है, इस चीज़ का उनको फ़ायदा मिल सकता है। यहाँ पे आप देखिएगा तो पोजीशन के हिसाब से एक से तीन पोजीशन में चार हज़ार कीवर्ड है और हमेशा लॉन्ग अड़तीस परसेंट कीवर्ड जो है फिफ्टी वन से हंड्रेड है। यानी कि अगर ये इन कीवर्ड्स पे काम करना चालू कर दें, ये तेरह परसेंट, ये बत्तीस परसेंट, ये अड़तीस, बत्तीस अड़तीस हो गया आपका चालीस, सत्तर, ये अस्सी परसेंट कीवर्ड के ऊपर में सिर्फ काम करना चालू कर दें, कोई नया कीवर्ड नहीं लेके आए, बस इन तीन एरिया पे काम करना चालू कर दें, सबको टॉप वन से लेकर टॉप टेन के बीच में लाना चालू कर दे, तो इनका बेसिकली एक तो मेहनत कम लगेगी और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से ये और भी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो आप बेसिकली मोटा मोटी आप समझ लो कि और जो Ecommerce SEO होता है या E-commerce के थ्रू भी E-commerce E-commerce SEO के थ्रू भी E-commerce कंपनी बहुत ही ज़्यादा रेवेन्यू करती है। आप आप नहीं करते हो तो आप बेवकूफ़ हो क्योंकि आपको लगता है कि you know बहुत डिफिकल्ट है एंड ऑल those thing है। आगे जाके हम लोग देखेंगे कि नॉन ऑथेंटिक वेबसाइट भी काफ़ी ट्रैफिक जनरेट करती है, कुछ भी जनरेट करती है। नॉन ऑथेंटिक वेबसाइट पे काफ़ी ट्रैफिक जनरेट करती है और उस ट्रैफिक में भी वो रेवेन्यू जनरेट करती है। तो हम लोग उसको भी देखेंगे जैसे जैसे ये बढ़ेगा। और यही सब चीज़ सिखाने के लिए हम लोगों ने अपना कोर्स लॉन्च किया, जिसमें ये तो है ही जो Ecommerce SEO कैसे करते हैं।
इसमें दो करोड़ का रेवेन्यू का एक केस स्टडी से 1.6 करोड़ की रेवेन्यू सिर्फ और सिर्फ जनरेट होती है SEO से। बाकी 40 लाख की रेवेन्यू पेड मीडियम वगैरह से जनरेट होती है, जिसमें ऑलमोस्ट हम लोग 5 लाख के लगभग में ही खर्च करते हैं। तो आठ गुना के लगभग, एट एक्स के लगभग रेवेन्यू होता है। तो हम लोग इसमें जो E-commerce में हमारा कोर्स है उसमें सिर्फ SEO नहीं पढ़ा रहे, हम लोग आपको एक्चुअली में Ecommerce marketing करना हर चीज़ सिखा रहे हैं, जैसे कि एड्स, सोशल मीडिया मार्केटिंग, अपने आप को ब्रांड कैसे बनाओगे, landing page optimization, landing page को कैसे देखोगे, आपको मार्केट प्लेसेस भी बढ़ा रहे हैं अमेजन, जिसमें अमेजन में आप कैसे अमेजन लिस्टिंग करोगे, SEO करोगे, अमेजन के अंदर एड्स कैसे चलाओगे, ऑफकोर्स E-commerce SEO भी आपको पढ़ा रहे हैं, सीआरओ को पढ़ा रहे हैं, कैसे अलग अलग केस स्टडीज़ के थ्रू हम आपको बताएंगे कैसे आप रेवेन्यू उतने ही पैसे में, आपने पाँच लाख लगाया, आज आप दस लाख का रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, और उसी पैसे में पाँच लाख में ही कैसे आप बीस लाख तीस लाख का भी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक के साथ में। कोर्स का लिंक जो है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर में, इसके बाकी डिटेल आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। और अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो आप हमें फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा, और BELL icon को ज़रूर दबा दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए। आपको मिलते हैं किसी और video में। धन्यवाद।